हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए समान्य ज्ञान के टॉप 50 जो है महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आ गया हूं। ये हमारा इस सीरीज़ का सेकंड पार्ट है। इससे पहले हम फर्स्ट पार्ट को डिस्कस कर चुके हैं, उसका जो लिंक है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से उन सभी प्रश्नों को दे सकते हो। ये प्रश्न जो है आपके पिछले कई बार जो है एग्जामों में पूछे जा चुके हैं, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, रेलवेज़ का एग्जाम हो, चाहे आपके स्टेट लेवल के एग्जाम हो, जिसमें आपके police, forest guard, clerk, JOIT जितने भी एग्जाम रहते हैं वहाँ पर ये पूछे जाते हैं और आगे भी ये पूछे जाएंगे। क्योंकि क्योंकि आपको पता होगा कि आपका जो जीके जो वाला पार्ट है, समान्य ज्ञान है, वो चेंज नहीं होगा, वो वहीं पर रहेगा और बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होते रहेंगे। तो आप इन जो है इन क्वेश्चनों को अपने स्ट्रॉन्ग कीजिए। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को जो सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था वो कहा था नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? यानी हमारा जो राष्ट्रीय पंचांग है वो कौन सा है? तो शक जो संवत होता है उसी को जो है हम राष्ट्रीय पंचांग मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी है? यानी कि जो हमारा राष्ट्रगान है, जो यानी कि जो हमारा जो राष्ट्रगान यानी कि जन गण मन है, उसको गाने की अवधि कितनी है? तो उसको जो है 52 सेकंड में ये गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी? यानी कि रेडियो जो एक्टिविता थी तो इसकी खोज की थी हेनरी बेकरल ने, यानी कि हेनरी बेकरल जो थे इन्होंने रेडियो एक्टिविता की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? पेसमेकर जो होता है शरीर के किस अंग, अंग, अंग के लिए इंपॉर्टेंट होता है? तो ये हमारे जो हार्ट है, हार्ट बीट को जो है बढ़ाने के लिए पेसमेकर जो है हार्ट के साथ लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो मानव शरीर की ऐसी कौन सी ग्रंथि है जिसे मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है? तो ये कहा जाता है पीयूष ग्रंथि को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? यानी कि कार्बन का जो है सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो वो है हीरा, डायमंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो एक्सरे का जो आविष्कार किया था ये किया था रॉन्टजन ने, यानी कि रॉन यानी कि रॉन्टजन जो थे उन्होंने जो है एक्सरे का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? यानी कि किस धातु का प्रयोग जो है मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? वो था तांबा, यानी कि कॉपर। कॉपर का इस्तेमाल जो है सबसे पहले मनुष्य द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? अंतरिक्ष जो यात्री होते हैं उन्हें जो है बाह्य जो आकाश होता है वो किस रंग का दिखाई देता है? तो उन्हें जो है ब्लैक रंग के, काले रंग का जो है हमारा अंतरिक्ष दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो दूरबीन जो है इसका आविष्कार किया था गैलीलियो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? दिल्ली में जो महात्मा गांधी की समाधि है उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है राजघाट। राजघाट में जो है महात्मा गांधी की समाधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो भारत में जो पहली रेल चली थी ये आपके बम्बई से चली थी, यानी कि जो बम्बई था बम्बई से थाने तक ये रेल चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई थी? तो भारत में सबसे पहले मेट्रो किस शहर में आई थी, यानी कि किस नगर में ये आरंभ की गई थी? तो ये कोलकाता में सबसे पहले जो है मेट्रो रेल आरंभ की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? तो भारत में जो रेलवे का आरंभ हुआ था ये 1853 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? यानी कि प्रथम भारतीय जो अंतरिक्ष यात्री थे वे कौन थे? वो थे squadron leader Rakesh Sharma. Squadron जो लीडर थे राकेश शर्मा 1984 में जो है ये जो है प्रथम बार अंतरिक्ष पे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? जो यानी कि संयुक्त राष्ट्र जो संघ है, यूनाइटेड नेशन है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार जो है एग्जामों में पूछा जा चुका है, तो आप इसे इस डेट को याद रख सकते हो। तो यूनाइटेड नेशन की जो स्थापना हुई थी हमारे 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। तो यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय है न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा सदस्य कौन सा देश बना था? यानी कि यूनाइटेड नेशन का 193 हुआ जो सदस्य देश बना था वो कौन बना था? तो ये बना था दक्षिणी सूडान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद हो बंद नहीं होता है? यानी कि किस विटामिन की कमी से जो है रक्त का थक्का नहीं जमता है और खून बहता ही रहता है, तो वो है विटामिन के। यानी यदि आप शरीर में विटामिन की के की कमी हो जाती है और यदि आपको चोट लग जाती है तो आपका खून नहीं रुकेगा यदि आपके शरीर में विटामिन की कमी हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस जो है हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राज, राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? तो संविधान का वो कौन सा आर्टिकल है जिसके द्वारा जो है हिंदी भाषा को जो है राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? तो ये हमारा जो आर्टिकल है ये हमारा फोर यानी कि थ्री फोर्टी थ्री या तीन सौ तैंतालीस, ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे भी नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर गैस में मुख्यतः मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? गोबर गैस जो होता है उसमें मुख्यतः पाई जाती है मीथेन गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसने कहा था? स्वतंत्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसने कहा था? ये कहा था लोकमान्य तिलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो छः वर्ष के लिए जो है इनका चुनाव किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? तो हिंदी भाषा जो है उसकी लिपि है देवनागरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? जो हमारी आकाशगंगा है उसका क्या नाम है? तो इसका जो नाम है वो है दुग्ध मेखला या मिल्की वे भी इसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की थी? यानी कि जो प्रसिद्ध ये गीत है झंडा ऊंचा रहे हमारा, इसकी रचना किसने की है? तो इसकी जो रचना की है वो की है श्यामालाल गुप्त पार्षद। श्यामालाल गुप्त पार्षद ने ये की है। ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की थी? यानी कि सिख इतिहास में किस सिख गुरु ने जो है लंगर प्रथा की शुरुआत की थी? ये की थी गुरु अंगद देव जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? यानी कि सबसे जो प्राचीन वेद कहा जाता है वो कहा जाता है ऋग्वेद, इसे सबसे प्राचीन वेद कहा जाता है। और सबसे जो बड़ा वेद कहा जाता है वो कहा जाता है अथर्व वेद को। और जो संगीत से रिलेटेड वेद है वो आपके पास सामदाम जो सामवेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? यानी कि किस सुल्तान ने जो है अपनी राजधानी को जो है दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया था? वो था मोहम्मद बिन तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? यानी कि मेजर ध्यान सिंह जो थे, जिन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता था, उनतीस अगस्त को जो है इनका जन्मदिन पे बे खेल दिवस भी मनाया जाता है। तो खेल दिवस जो है मेजर ध्यानचंद के जो है जन्म दिवस पे मनाया जाता है और ये हॉकी के जादूगर इन्हें कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण जो दिवस है वो मनाया जाता है पाँच जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो करो या मरो का जो नारा दिया था वो दिया था महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो जय हिंद जो है उसका नारा दिया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो दिल्ली चलो जो है इसका नारा दिया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सती प्रथा के अंत में अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा है? यानी कि सती प्रथा को अंत करने के लिए, उसका अंत करने के लिए किस समाज सुधारक ने जो है सबसे ज्यादा प्रयास किए थे? वो किए थे राजा राममोहन राय ने, जिन्होंने सती प्रथा को खत्म करने के लिए काफी ज्यादा मुहिम चलाई थी, समाज सुधारक इन्होंने किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्म के क्षेत्र में दिए जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? यानी कि सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च जो पुरस्कार दिया जाता है वो दिया जाता है दादा साहब फाल्के पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो भारत का जो सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है वो है परमवीर चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? यानी कि भारत का जो शेक्सपियर है ये किस को कहा जाता है? तो जो कालिदास जो है इन्हें भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इंटरनेशनल जो वुमेन डे मनाया जाता है ये हर साल जो है आपके 8 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? यानी कि कौन सी वो ग्रंथि है जो कि इंसुलिन को स्रावित करती है? वो ग्रंथि है अग्नाशय। अग्नाशय से ही हमारे इंसुलिन स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? यानी कि डूरंड जो कप होता है वो किस खेल में खेला जाता है, यानी कि किस खेल से ये संबंधित है? तो डूरंड, डूरंड जो आपके पास कप है ये आपके पास फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? यानी कि भारत का सबसे बड़ा जो बांध है वो आपके पास है हीराकुंड बांध, जो कि उड़ीसा में स्थित है। यदि ऊंचाई में पूछा जाए भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है आपके पास भाखड़ा बांध है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? यानी कि विटामिन सी की यदि शरीर में कमी हो जाए तो शरीर में कौन सी बीमारी हो सकती है? तो स्कर्वी जो रोग होता है वो विटामिन सी की कमी के कारण जो है हमारे शरीर में हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? यानी कि हंसाने वाली जो गैस है उस गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछा जाता है, तो आप इसे याद रख सकते हैं। तो हंसाने वाली जो गैस है, ये जो गैस होती है इसे कहा जाता है nitric nitrous oxide N two O, यानी कि N two O nitric oxide जो है, जिसे हंसाने वाली गैस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धावन सोडे का रासायनिक नाम क्या है? ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा जा चुका है। तो धावन सोडे यानी कि धोने के सोडे का जो रासायनिक नाम है वो है sodium carbonate, sodium carbonate. Next question है, पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? यानी कि पीतल जो है, पीतल के बर्तन जो होते हैं किन दो धातुओं से बनाए जाते हैं? तो इसमें आपके तांबा और जस्ता जो होता है, तांबा और जस्ता को मिला करके जो है आपके पीतल के बर्तन बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि कैलीफेरॉल किस विटामिन को कहा जाता है। तो कैली कैलीफेरॉल जो है आपके पास कैल्सीफेरॉल जो है विटामिन डी का जो नाम है वो कैल्सीफेरॉल है। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? यानी कि जो रेड ब्लड सेल होते हैं इनका निर्माण जो है हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो बोन मेरो जो होता है, अस्थि मज्जा, वहाँ पर जो है हमारे जो है रेड ब्लड सेल बनते हैं। तो ये लगभग हमने 50 क्वेश्चन यहाँ डिस्कस किए हैं। तो आज की वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही हो तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए। हम आपके लिए और भी इसी प्रकार से वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करेंगे, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है ताकि हम आपके लिए और वीडियो लेकर आएँ। और ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करके आप लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकते हो। हम यहाँ पर जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन को भी डिस्कस करते हैं, तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए। धन्यवाद।